Hey guys, welcome to Resource Point, this is Rishika. आज अभी हम लोग स्टडी करने वाले हैं VISION IAS की CURRENT AFFAIRS जो कि हमारी अगस्त मंथ की चल रही है। तो काफ़ी टॉपिक कंप्लीट हो चुकी है। आज हम लोग एनवायरनमेंट के बाद साइंस एंड टेक स्टार्ट करते हैं। साइंस एंड टेक में इस बार सिर्फ दो ही टॉपिक है, तो इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। चलिए इसे कंप्लीट कर लेते हैं। उसके बाद हम लोग सोशल इश्यूज़ की टॉपिक देखेंगे, क्योंकि इसमें कुछ अच्छे अच्छे और इंपॉर्टेंट टॉपिक भी हैं। तो ये मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से अब आपका सोशल इश्यूज़ काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। प्रीलिम्स में उतने ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं होते, लेकिन हाँ कुछ जो आपके स्कीम्स होते हैं वो प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से आपके इंपॉर्टेंट होते हैं, बट मेन्स में आपके सोशल इशूज़ तो पूरे के पूरे सब्जेक्ट ही है। तो इस पर हम लोग फोकस करेंगे। लेकिन आज हम लोग पहले साइंस एंड टेक कंप्लीट कर लेते हैं, फिर कल से हम लोग सोशल इश्यूज़ देखेंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। बट एज यूजुअल स्टार्ट करने से पहले जो मैं कल क्वेश्चंस पूछी थी उसके आंसर आज बता देती हूँ, और साथ ही साथ आपके पास कुछ फ्रेश क्वेश्चन होंगे जिसका आंसर आप लोग को कमेंट बॉक्स में देनी है। तो ये कुछ क्वेश्चन है, चलिए देख लेते हैं। सबसे पहला है कि वर्ल्ड का फास्टेस्ट सिंकिंग सिटी ये कौन सा है, ये आपको बताना है। तो इंडोनेशिया का जाकार्ता है, जिसको यहाँ पे कहा गया है कि सबसे तेज़ी से ये डूबने वाला सिटी है। साथ ही रीजनल और जो ग्लोबल सी लेवल राइज हो रहा है उसको कैसे मेज़र करेंगे, तो एक एक करके देखेंगे। साथ ही कुछ कमिटीज़ का नाम बताना है जो कि वेस्टर्न घाट से रिलेटेड है। तो यहाँ पे गाडगिल कमेटी और आपका कस्तूरी रंगन कमेटी है। साथ ही यहाँ पे आपको बताना है कि किसके बारे में बात कर रहे हैं, जिसको कि स्पाइस गार्डन ऑफ केरल भी कहा जाता है। ये वेस्टर्न घाट में सिचुएटेड है केरल में। अनाईमुदी माउंटेन रेंज है और नॉर्थ में आपका इराविकुलम नेशनल पार्क है, साउथ में पेरियार नेशनल पार्क है और इसमें यहाँ पे इदुकी डैम भी है। सो, इतने सारे बातें हम लोग इदुकी डिस्ट्रिक्ट के बारे में कर रहे हैं। तो आइए कुछ और आंसर देख लेते हैं। कैसे मेज़र किया जाता है, जैसे कि रीजनल सी लेवल अगर आपको देखना है कि इसमें चेंजेस हो रहा है या फिर सी लेवल राइज हो रहा है, तो सी के चारों ओर यहाँ पे टाइड स्टेशन लगा दिया जाता है। इस स्टेशन में आपका मेजरमेंट होता है और जैसे ही सी लेवल राइज होता है तो इस मेजरमेंट के थ्रू जो है पता चल जाता है। लेकिन अगर हम लोग यहाँ पे बात करें कि ग्लोबल सी लेवल जो चेंजेस हो रहा है उसको कैसे मेज़र करते हैं, तो उसको यहाँ पे सैटेलाइट के थ्रू मेज़र करते हैं, जो कि इंटायर ओशन के बारे में पता चल जाता है कि ओशन का जो यहाँ पे सी लेवल राइज हो रहा है वो कैसे हो रहा है। तो सैटेलाइट के थ्रू ये मेजरमेंट किया जाता है। तो दोनों के बारे में आप लोग को अच्छे से याद रखनी है। आइए आज के लिए जो आपके पास क्वेश्चन है, सबसे पहले बतानी है कि फ्लैश ड्रॉट्स किसको कहते हैं। सेकंड है कि एक्सप्लेन करना है boreal summer intra seasonal oscillation. Third है कि ये किस के बारे में हम लोग यहाँ पे बात कर रहे हैं, जिसको यहाँ पे टाइडल फॉरेस्ट भी कहा जाता है और साथ ही साथ tropical wetland rain forest ecosystem के कैटेगरी में भी आता है। फोर्थ आपको बताना है कि नायरोबी कन्वेंशन क्या है। अगर याद आ रहा है तो ज़रूर रिवीजन के लिए लिख लीजिए, लेकिन अगर नहीं याद आ रहा है तो बस इतना बताइए कि क्या इंडिया इसका पार्ट है कि नहीं। कल जब मैं इसे डिस्कस करूँगी तो फिर से रिवाइज़ करवा दूँगी। चलिए आज हम लोग अपने साइंस एंड टेक की क्वेश्चन पोर्शन को स्टार्ट करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। और यहाँ पे एक बिल है जो कि डीएनए टेक्नोलॉजी इसको कैसे यूज़ करना है और डीएनए टेक्नोलॉजी का यहाँ पे कैसा कैसा एप्लीकेशन होने वाला है, कहाँ कहाँ एप्लीकेशन होने वाला है, तो उसको यहाँ पे रेगुलेट करने के लिए एक बिल लाया गया है 2019 का। ये अभी बिल है, जब ये एक्ट में कन्वर्ट हो जाएगा, बिल है यानी कि इसको प्रस्तुत किया गया है अभी लोकसभा राज्यसभा में। जब ये लोकसभा राज्यसभा से ये पास होकर जब प्रेसिडेंट के द्वारा साइन कर दिया जाएगा इस बिल में, तो ये आपका एक्ट बन जाएगा जिसको कि हम लोग कानून कहेंगे और फिर वो कानून की जो भी प्रोविज़न होगी उसको अप्लाई किया जाएगा हमारे इंडिया में। लेकिन फिर ये बिल पास हुआ है तो इसके बारे में डिटेल देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या बातें रखी गई हैं। न्यूज़ में इसलिए है क्योंकि पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी जो कि साइंस और टेक्नोलॉजी के ऊपर है, उनके द्वारा कुछ कंसर्न यहाँ पे एक्सप्रेस किया गया है, कुछ जो प्रोविजंस इस बिल के अंदर रखा गया उसको लेकर। तो अभी हम लोग डिटेल में देखने वाले, लेकिन आगे बढ़ने से पहले सबसे पहले बात करते हैं डीएनए के, क्योंकि इस बार आप लोग देखे हो कि जो 2019 की क्वेश्चन पेपर थी उसमें आपका कोरोना वायरस से नहीं पूछा गया क्वेश्चन। आप लोग यही सोच रहे हो कि इतना ज़्यादा स्टडी करके गए कोरोना वायरस के बारे में, लेकिन कुछ भी क्वेश्चन नहीं पूछा गया। बट एक चीज़ ध्यान दीजिए कि UPSC हमेशा उस पॉइंट पर कभी क्वेश्चन नहीं पूछती जिससे उनको पता है कि बच्चे बहुत प्रिपेयर करके आएंगे। वो क्या पूछ लिया गया उनके द्वारा, प्लांट सेल और एनिमल सेल। ये जो प्लांट सेल और एनिमल सेल वाला जो क्वेश्चन आया था वो कोरोना वायरस का ही आपका कहीं ना कहीं बैकग्राउंड था, क्योंकि हम लोग वायरस के बारे में पढ़ रहे थे। वायरस अगर आप पढ़ रहे हो तो उसके पीछे आप लोग को कहीं ना कहीं प्लांट सेल, एनिमल सेल, ये एकदम बेसिक है। ये आपको जो है टेंथ क्लास में भी आपने इसे बायोलॉजी के बुक में पढ़ा ही होगा, तो ये बेसिक चीज़ें आपसे पूछ लिया गया, ठीक है। तो ये अगर आप लोग यहाँ पे डीएनए टेक्नोलॉजी पढ़ रहे हो तो डीएनए के बारे में आप लोग को पता होना चाहिए। डीएनए होता क्या है? डीएनए एक मॉलिक्यूल है जिसमें कि कुछ बायोलॉजिकल इंस्ट्रक्शंस होते हैं और ये आप देखोगे किसी भी ऑर्गेनिजम्स, चाहे वो ह्यूमन बीइंग हो, चाहे वो एनिमल हो, बर्ड्स हो, हर किसी के अंदर आपको डीएनए देखने को मिलेगा। जिसमें क्या होता है कि किसी भी स्पीसीज़ का, किसी भी ऑर्गेनिजम्स का अगर वो डेवलपमेंट होता है, ग्रोथ होता है, तो वो जस्ट because of DNA की वजह से होता है। साथ ही डीएनए में आप देखोगे कि हर एक पर्सन का डीएनए यूनिक होता है, यानी कि मेरी डीएनए अलग है, आपकी डीएनए अलग है। अगर मैं कॉमन लेमैन लैंग्वेज में आपको समझाने का कोशिश करूँ, अगर आप लोग साइंस बैकग्राउंड से नहीं हो और कभी भी नहीं जानते कि डीएनए क्या है या फिर पल्ले नहीं पड़ रहा है, तो ऐसे याद रखिए कि कहीं ना कहीं आप लोग ने किसी मूवी में, किसी भी वेब सीरीज़ में, कभी टीवी सीरियल में कभी भी ये देखा होगा कि अगर बच्चे कहीं गुम हो जाते तो उसको क्लैरिफाई करने के लिए कि इन्हीं पेरेंट्स के ये बच्चे हैं, तो बच्चों का और पेरेंट्स का डीएनए मैच कराया जाता है। कभी भी इस तरीके का आपने कहीं तो मूवी में देखा होगा, काफ़ी मूवी में ये सारी चीज़ें कि डीएनए टेस्ट कराया जाता है, जिससे क्या होता है कि पता चलता है कि ठीक है ये पेरेंट्स हैं और इन पेरेंट्स के यही बच्चे हैं। या फिर समटाइम्स आप देखते हो कि एक्सीडेंट हो जाता है और एक्सीडेंट में फेस जो है ना वो पूरी तरीके से ख़राब हो जाता है, तो ये रिकॉग्नाइज़ करना बहुत मुश्किल होता है कि एक्चुअली ये जो इंसान है इसके रिलेटिव्स कौन है, या फिर रिलेटिव्स भी समटाइम्स उसको उनको नहीं पहचान पाते हैं। तो ये जो जानकारी होता है, ये जो पहचान कराया जाता है कि इस एक्सीडेंट बॉडी का जो है रिलेटिव कौन है, तो उसमें भी उसका डीएनए टेस्ट होता है। तो दोनों का टेस्ट होना चाहिए, फैमिली पेरेंट्स का भी होना चाहिए, साथ ही साथ जो है बच्चों का भी होना चाहिए, तभी पता चलता है कि हाँ ये डीएनए मैच कर रहा है, यानी कि ये एक फैमिली के है, ठीक है। तो ये चीज़ आप लोग देखो। लेकिन हाँ, डीएनए हर किसी का यूनिक होता है। यहाँ पे जो बात कहा गया है कि हर एक पर्सन का यूनिक होता है, लेकिन जो कैरेक्टरिस्टिक होता है जैसे कि आपके बच, आपके माता पिता से आपके अंदर जो कैरेक्टरिस्टिक गया है वो जीन के थ्रू जाता है, और जीन कहाँ प्रेजेंट होता है? जीन डीएनए के अंदर होता है। जैसे कहते हैं ना कि आपकी बाल जो है, आपकी आँख, आपकी नाक, आपकी लिप्स, आपकी ईयर, आपकी हैंड, आपके बोलने का तरीका, सोचने का तरीका, कुछ चीज़ें होती है जो कि हम लोग पेरेंट्स से अडॉप्ट करते हैं वो सारी चीज़ें, और हमें अपने जो कैरेक्टरिस्टिक पेरेंट्स से मिलता है वो जीन के वजह से ही मिलता है। तो ये जीन ट्रांसफ़र होता है parents to one generation to another generation, तो इसको कहते हैं हम लोग जीन के थ्रू जो है वो कैरेक्टरिस्टिक आपका ट्रांसफ़र हुआ। बट डीएनए हर किसी का यूनिक होता है, लेकिन जो टेस्ट होता है डीएनए का ना, जीन से ये पता चल जाता है कि हाँ ये हमारे पेरेंट्स हैं और हाँ ये हमारे बच्चे हैं। लेकिन जब उसमें डीएनए टेस्ट होता है तो डीएनए टेस्ट में आपका जीन में ही पता चल पाता है कि ठीक है ये इसके बच्चे हैं या फिर ये इसके माता पिता हैं, ठीक है। तो डीएनए हर किसी का यूनिक होता है, डीएनए सेम नहीं होता है, लेकिन जीन का जो पता करना होता है ना तो उसके लिए डीएनए टेस्ट कराया जाता है। साथ ही वेरिएशन आपको देखने को मिलेगा सीक्वेंसेस ऑफ डीएनए में, जिसको कि यहाँ पे इंडिविजुअल और जो आइडेंटिटी है उनकी जो पहचान है उनको यहाँ पे मैच कराने के लिए होता है, ठीक है। यहाँ पे आप लोग सुनते होंगे कि डीएनए प्रोफाइल यूज़ किया जाता है कि ये डीएनए प्रोफाइल को यहाँ पे डिटरमाइन करने के लिए। तो डीएनए प्रोफाइल को डिटरमाइन करने के लिए क्या-क्या यहाँ पे यूज़ किया जाता है ये देखिए। ब्लड यहाँ पे सैंपल लिया जाता है, सीमेन हो, स्लाइवा हो, यूरिन है, फिशेज है, हेयर, टिथ या फिर बोन, टिश्यू या फिर सेल। किसी भी बॉडी पार्ट से आप लोग देख सकते हो, बॉडी पार्ट से नहीं ब्लड से भी डीएनए टेस्ट होता है, टिश्यू हो गया, सेल हो गया, या फिर किसी का हेयर भी है, बालों से भी डीएनए टेस्ट हो जाता है, टिथ दांत है या फिर फिशेज है, यूरिन है, इन सबसे जो है डीएनए टेस्ट आपका हो जाता है। तो ये चीज़ें याद रखना है, यानी कि ये प्रोफाइलिंग है। जब किसी भी इंसान के अंदर से जो एक स्पेसिफिक डीएनए पैटर्न होता है, जब उसको ये बाहर निकाला जाता है, लिया जाता है, तो उसको यहाँ पे प्रोफाइल कहते हैं। फाइन। अब आते हैं कुछ बैकग्राउंड में चलते हैं, इस बिल के बारे में बात करते हैं। जो फर्स्ट अटेम्प्ट था कि यहाँ पे जो डीएनए टेक्नोलॉजी है उसको कैसे इस्तेमाल करना है और उसके एप्लीकेशंस को रेगुलेट करने के लिए 2003 में किया गया था और डीएनए प्रोफाइलिंग एडवाइजरी कमेटी बनाई गई थी। पहली बार नहीं है 2019 में, ये 2003 से ही ये फंडा चलते आ रहा है। बहुत बार रिवीजन करने के बाद ये बिल को अगेन 2018 में इंट्रोड्यूस कराया गया, लेकिन क्योंकि ये आप देखोगे कि यहाँ पे लैप्स हो गया था। 2019 में क्या हुआ कि फिर से इसको री इंट्रोड्यूस कराया गया और ये पार्लियामेंट्री स्टैंडिंग कमेटी के पास गया है। अब सीधे चलते हैं और देखते हैं कि इस बिल में क्या-क्या प्रोविज़न रखा गया है। यहाँ पे सबसे पहले है कि डीएनए टेक्नोलॉजी को कैसे इस्तेमाल करना है उसके उसको रेगुलेट किया जाएगा। और यहाँ पे जो सर्टेन पर्सन होते हैं, कुछ पर्सन होते हैं, जैसे सबसे बेसिक जो बात है कि किसी का भी एक्सीडेंट होता है तो उनके अगर फेस जो है वो पूरी तरीके से ख़राब हो गया तो ये काफ़ी डिफिकल्ट होता है कि उनको रिकॉग्नाइज़ कर सके। तो रिकॉग्निशंस में या फिर उनके आइडेंटिटी के एंड में ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होगा। डीएनए टेस्टिंग ये सिर्फ अलाउ किया जाएगा इन रिस्पेक्ट ऑफ मैटर्स जो कि यहाँ पे स्केड्यूल में रखा गया है, यानी कि कब डीएनए टेस्टिंग अलाउ किया जाएगा, यानी कि कोई भी अपराध अगर इंडियन पीनल कोड के अंदर अगर किसी इंसान के द्वारा कोई भी अपराध किया गया है तो उसकी डीएनए टेस्टिंग अलाउ की जाएगी। सेकंड है कि कोई भी सिविल मैटर जैसे कि पैटर्निटी यहाँ पे सूट्स वगैरह है, जैसे कि पिता के द्वारा या फिर यहाँ पे पिता के फैमिली के द्वारा अगर कोई भी सूट्स किया जाता है, जैसे कुछ फाइल किया जाता है चार्जशीट वगैरह, तो उस केस में यहाँ पे डीएनए टेस्टिंग होगा, या फिर कोई इंडिविजुअल के आइडेंटिटी अगर यहाँ पे स्टैब्लिश करनी है तो डीएनए टेस्टिंग होगी। ये तीन यहाँ पे क्राइटेरिया रखा गया है जिसमें कि डीएनए टेस्टिंग को अलाउ किया जाएगा। साथ ही अगर देखें कि कंसेंट प्रोविज़न, यानी कि जो डीएनए को कलेक्ट करना है उसके लिए कंसेंट प्रोविज़न की अगर बात करें, जो पर्सन अरेस्ट होते हैं, मान लीजिए कि कोई एलिगेशन लगा है या फिर उनको गिल्टी फाइंड आउट भी कर लिया गया है, तो जो अरेस्टेड पर्सन होते हैं तो अथॉरिटीज़ को यहाँ पे ज़रूरत है कि सबसे पहले रिटर्न कंसेंट ले, यानी कि जितने भी अरेस्टेड पर्सन है उनका अगर डीएनए कलेक्शन करनी है तो पहले वो लिख कर देंगे बाकायदा, और अगर उनकी ऑफेंस जो है ना वो अप टू सेवन ईयर्स है तब, यानी कि सात सालों के लिए अगर उनको यहाँ पे पनिशमेंट मिला है तभी उनसे रिटर्न कंसेंट लिया जाएगा और तब उनकी डीएनए कलेक्शन हो सकती है। सेकेंड है कि अगर ये ऑफेंस जो है ना सात साल से ज़्यादा है या फिर डेथ का भी दिया गया है तो कंसेंट की ज़रूरत ही नहीं है, यानी कि सात साल से ज़्यादा है और साथ ही साथ उनको अगर डेथ सेंटेंस दे दिया गया है तो इस तरीके का डीएनए कलेक्शंस की जो है कंसेंट की ज़रूरत ही नहीं है। थर्ड है कि अगर पर्सन कोई विक्टिम है या फिर मिसिंग पर्सन का कोई रिलेटिव है या फिर कोई माइनर है, ये माइनर कहने का मतलब कि कोई बच्चे हैं या फिर कोई डिसेबल्ड पर्सन है, तो अथॉरिटीज़ को यहाँ पे ज़रूरत है कि इस तरीके के पर्सन से भी वो रिटर्न कंसेंट ले सकते हैं। रिटर्न कंसेंट मतलब कि जैसे आपकी अगर मैं डीएनए कलेक्शन लेना चाहूँ तो सबसे पहले आप मुझे लिखित यानी कि लिख कर दोगे कि हाँ आपकी मर्जी से ही मैं आपका डीएनए कलेक्शन कर रही हूँ। नेक्स्ट है कि अगर कोई भी consent is not given in this cases, यानी कि अथॉरिटी जो है अगर कोई भी इस तरीके का कंसेंट नहीं दे रहे हैं, जैसे कि आप मुझे कंसेंट लिख कर नहीं दे रहे हो, तो मैं जो अथॉरिटी हूँ मैं यहाँ मजिस्ट्रेट के पास जा सकती हूँ और यहाँ पे ऑर्डर ले सकती हूँ। यानी कि आपका अगर मुझे डीएनए कलेक्शन करना है तो इसके लिए अगर मुझे ऑर्डर की ज़रूरत है तो मैं मजिस्ट्रेट के पास जाकर ऑर्डर भी ले सकती हूँ। तो ये सारे यहाँ पर आपका अगेन जो है कुछ सर्टेन कंसेंट प्रोविज़न है डीएनए के कलेक्शन के लिए। अब देखते हैं कि जो national DNA data bank establish करने की बात की जा रही है और साथ ही साथ स्टेट में आपका रीजनल डीएनए डेटा बैंक को इस्टेब्लिश किया जाएगा, तो इसके बारे में देखते हैं। डीएनए लैबोरेटरीज़ को यहाँ पे ज़रूरत है कि वो अपने डेटा को शेयर करें जो भी उनके द्वारा यहाँ पे आपका प्रिपेयर किया गया है। तो ये डीएनए को जो डीएनए डेटा होगा वो यहाँ पे नेशनल डीएनए डेटा और साथ ही साथ जो रीजनल डीएनए डेटा बैंक है उनके बीच में ये शेयरिंग भी होगा। बिल में यहाँ अगर बिल में देखें तो एक ये भी प्रोविज़न है कि जो डीएनए प्रोफाइल है उसको रिमूव भी किया जा सकता है, यानी कि जो पर्सन है जैसे कि कोई अरेस्टेड है, कोई अंडर ट्रायल है, तो उन सारे लोगों का भी जो डीएनए प्रोफाइल अगर लिया गया है पहले और किसी भी केसेस में अगर उनके ऊपर कोई भी एलिगेशन लगा है, मान लीजिए कोई भी पर्सन है उनके ऊपर कोई भी तरीके का आरोप लग गया, कोई एलिगेशन लग गया, तो उनके लिए भी यहाँ पर रखा जाएगा कि उनका डीएनए प्रोफाइल जो पहले रखा गया था यानी कि डीएनए कलेक्ट किया गया था उनको वहाँ से उस बैंक से उनका डेटा हटा दिया जाएगा। तो मान लीजिए कि कोई सस्पेक्ट है, कहने का मतलब है कि ऐसा लगता है ना कि ये इन्होंने ज़रूर मर्डर किया है या फिर इन्होंने ज़रूर जो है कुछ ना कुछ तो बॉम्ब ब्लास्ट किया है, तो इस तरीके की अगर वो सस्पेक्ट है तो अगर उनका डीएनए प्रोफाइल हटाना है तो सबसे पहले है कि पुलिस जो है वो रिपोर्ट फाइल करेगी। दूसरा है कि यहाँ पे कोर्ट के द्वारा ऑर्डर लाया जाएगा। तो ये दो प्रोविज़न है जिसके थ्रू इस तरीके के सस्पेक्ट पीपल का जो है डीएनए प्रोफाइल को रिमूव किया जाएगा। सेकंड है कि मान लीजिए कोई अंडर ट्रायल है। अंडर ट्रायल कहने का मतलब है कि कोई भी पर्सन है, अगर उनके ऊपर कोई एलिगेशन लगता है तो उनको अंडर ट्रायल में रखा जाता है जब तक उनके ऊपर ये सिद्ध ना हो जाए कि उनके ऊपर जो आरोप लगा है वो सही है कि गलत है। तो अगर ऐसे अंडर ट्रायल है तो उनके लिए भी कोर्ट से ऑर्डर लेना होगा। साथ ही मान लीजिए कि कोई रिटर्न रिक्वेस्ट है, वो भी उस तरीके के पर्सन का जो कि सस्पेक्ट नहीं है, ऑफेंडर भी नहीं है और अंडर ट्रायल भी नहीं है, तो ऐसे अगर कोई लोग हैं जिनके ऊपर कोई भी तरीके का सस्पेक्ट नहीं है या फिर कोई भी ऑफेंडर नहीं है या फिर किसी ने कोई आ, आ, मतलब कि कोई एलिगेशन नहीं है या फिर कोई अंडर ट्रायल में भी नहीं है, तो वैसे लोगों का क्या है कि रिटर्न रिक्वेस्ट होना चाहिए, यानी कि आम जनता जो है वो रिटर्न रिक्वेस्ट कर सकती है कि वो अपने डेटा प्रोफाइल को हटाना चाह रहे हैं, ठीक है, डीएनए प्रोफाइल को डेटा बैंक से हटाना चाह रहे हैं। साथ ही यहाँ पे एक और प्रोविजन है जो कि है डीएनए रेगुलेटरी बोर्ड को इस्टेब्लिश करना, जिसमें कि डीएनए डेटा बैंक और जो लेबोरेटरी बनाया जा रहा है डीएनए लेबोरेटरी, इसको सुपरवाइज किया जाएगा। यहाँ पे the secretary department of biotechnology है जो कि एक्स ऑफिशियो चेयरपर्सन है, वो भी इस बोर्ड के। ये बोर्ड में कौन कौन होंगे, तो ये बोर्ड में एडिशनल मेंबर होंगे, जैसे कि आ, कोई बायोलॉजिकल साइंस के फील्ड में एक्सपर्ट होंगे, साथ ही जनरल यहाँ पे डायरेक्टर जनरल होंगे वो भी नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी के, साथ ही यहाँ पे सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन के जो है यहाँ पे डायरेक्टर होंगे। तो सीबीआई के डायरेक्टर होंगे, एनआईए के यहाँ पे डायरेक्टर जनरल होंगे और साथ ही कोई बायोलॉजिकल साइंस के फील्ड में जो है एक्सपर्ट होंगे। तो ये तीन मेंबर के द्वारा यहाँ पे आपका बोर्ड बनाया जाएगा। ये एडिशनल मेंबर है, ठीक है, साथ ही और भी इस बोर्ड के मेंबर होंगे। इस बोर्ड का काम क्या है, यानी कि जो डीएनए रेगुलेटरी बोर्ड बनाया जाएगा तो इस बोर्ड का काम क्या है, फंक्शन क्या है, इस बोर्ड का काम यही है कि यहाँ पे गवर्नमेंट को एडवाइस करना, कोई भी इशूज़ अगर इस तरीके की डीएनए लेबोरेटरी या डीएनए बैंक को स्टैब्लिश करने के बाद कोई भी इशूज़ अगर अराइज होता है तो उसको गवर्नमेंट के जाकर बताना है। साथ ही यहाँ पे जो है एक्रेडिटेशन भी ग्रांट करना है, वो भी डीएनए लेबोरेटरी को। तो ये दो मेन फंक्शन है, और भी इसके अलावा है क्योंकि एक्सेट्रा एक्सेट्रा लिखा हुआ है तो इसके अलावा और भी फंक्शंस होंगे, बट बेसिकली यही है कि गवर्नमेंट को भी ये सजेस्ट करते रहना है, ये एडवाइस करते रहना है, सारे यहाँ पे जो डेटा डीएनए लेबोरेटरी और डेटा बैंक को इस्टेब्लिश किया जा रहा है। कुछ और है, यानी कि पीनल प्रोविजन भी है। अब इतना बड़ा ह्यूज काम हो रहा है, मान लीजिए कि आपके डीएनए को जो है कहीं कलेक्ट करके रखा जा रहा है। ब्लड बैंक तो सुने थे जिसमें कि आप जाकर खून देते हो, आपके ब्लड को जो है वहाँ पे आपका सेव किया जाता है, बट उसके लिए कभी भी आप इनसिक्योर फील नहीं करते होगे। वहाँ से आपको ऐसा नहीं लगता है कि आपका कोई ऐसा डेटा है जो कि आपका स्नैच हो रहा है या फिर कुछ और चीज़ जो कभी आप ऐसा कभी सोचे हो कि आपने जब कहीं भी, भी ब्लड डोनेट किया फिर आपको लगे कि नहीं उस बैंक में मेरा ब्लड है तो उसको रिमूव कर देना चाहिए, ऐसा कभी भी आप नहीं सोचेंगे, ऐसा कभी भी हुआ भी नहीं है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे डीएनए की बात की जा रही है। डीएनए मतलब कि आपका पूरा पता चल जाएगा कि आप कौन हो, कहाँ से बिलोंग करते हो, किसके फैमिली से बिलोंग करते हो, ये सारी चीज़ें एक इन्फॉर्मेशन की आइडेंटिटी डीएनए से निकल जाती है। तो कहीं ना कहीं जो राइट टू प्राइवेसी का प्राइवेसी का जो बात किया जाता है उसके अगेंस्ट में यहाँ पे इशू निकल कर आ रहा है।
बट द थिंग इज़ कि यहाँ पे अगर इस तरीके का डेटा लेबोरेटरी बनाया जा रहा है, डेटा डीएनए बैंक बनाया जा रहा है, तो ये एक बहुत ह्यूज वर्क हो गया, बहुत बड़ी बात हो गई, ठीक है। फॉरेन कंट्रीज़ में आपको देखने को मिलेगा, मैं कहीं पढ़ रही थी तो मुझे पता चला है वहाँ से कि मलेशिया, थाईलैंड इस तरीके के कंट्रीज़ में जो है ये डीएनए डेटा बैंक होते हैं। वहाँ पर कोई भी एक्सीडेंट होता है या फिर इस तरीके का कोई भी बॉडी अगर कहीं पर भी डेड बॉडी मिलता है तो उसके आइडेंटिफाई बेटर तरीके से हो जाती है, बट हमारे कंट्री में ये नहीं हो पाता है, तो इसलिए इस तरीके का प्रोविज़न लाया गया है। लेकिन पीनल प्रोविज़न भी है, ऐसा नहीं है कि कोई भी आराम से इस्तेमाल कर लें, क्या पता आपका डीएनए जो है कहीं मिसयूज़ हो रहा होगा। तो यहाँ पे कुछ अपराध भी रखा गया है, जैसे कि अनऑथराइज्ड अगर डिस्क्लोजर है, यानी कि बिना किसी के परमिशन से अगर आपके डीएनए डेटा के बारे में किसी ने भी कहीं पे भी डिस्क्लोज कर दिया इन्फॉर्मेशन, या फिर यहाँ पे डीएनए सैंपल को किसी भी गलत तरीके से ऑब्टेन करना, या फिर किसी गलत तरीके से यूज़ करना, यानी कि यूज़ किया वो मिसयूज़ हो जाएगा, या फिर एक्सेस करना, या फिर यहाँ पे डिस्ट्रक्शन करना, बर्बाद करना, अल्टर करना, या फिर यहाँ पे कोई टैम्परिंग करना, ठीक है, कोई भी बायोलॉजिकल एविडेंस के लिए जो है कुछ भी यहाँ पे प्लस माइनस करके आपके डीएनए में कुछ भी तरीके का जो है टैम्परिंग कर देना, तो ये सारी जो अगर किसी भी गलत तरीके से होता है तो उसमें आपको जो है आरोप भी रखा गया है, यानी कि यहाँ पे पेनल प्रोविजन भी है। अगर कोई गलत तरीके से मिसयूज़ करता है या फिर ऑब्टेन करता है या फिर कोई डीएनए के डेटा को अगर इस तरीके से पब्लिश कर देता है, डिस्क्लोज कर देता है, तो इन सारे तरीके से जो है यहाँ पर आरोप लगाए जाएंगे, ठीक है, पेनल प्रोविजन है, आपको कहीं ना कहीं पेनल्टी दी जाएगी। साथ ही क्या कंसर्न रेज हो रहा है, ये सब तो अभी हम लोग देख रहे थे, तो ये दीज आर द प्रोविजंस जो कि इस बिल में रखा गया है, हम लोग पहले भी इसको डिस्कस कर चुके हैं। बट यहाँ पे ये समझते हैं कि क्या क्या कंसर्न यहाँ पे कमेटी के द्वारा रखा गया है। सबसे पहले ये कहा गया है कि ये बहुत सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है। यही चीज़ मैं बता रही हूँ क्योंकि आप जब ब्लड बैंक में अपना ब्लड देते हो तो उसमें आपका सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन नहीं होता है, but DNA is something different. यहाँ पे अगर इस तरीके का बैंक बनाया जा रहा है तो इसमें बहुत ही आपका सेंसिटिव डेटाज रहता है, जैसे डीएनए प्रोफाइल से क्या रिवील हो सकता है, एक्सट्रीमली जो सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है किसी इंडिविजुअल की, जैसे कि यहाँ पे आपका पेडिग्री या फिर स्किन कलर आपका क्या है, आपका किस तरीके से बिहेवियर है, ये भी पता चल सकता है। इस तरीके के इन्फॉर्मेशन को एक्सेस करके जो है ना मिसयूज़ भी किया जा सकता है, यानी कि किसी स्पेसिफिक टारगेट इंडिविजुअल को, किसी भी इंडिविजुअल को अगर टारगेट करना है तो आप उनके डीएनए के जो सैंपल है, डीएनए का जो डेटा है, उसको यहाँ पे आप लोग देख सकते हो और उसके थ्रू किसी भी मीन्स इंडिविजुअल को टारगेट बहुत अच्छे से किया जा सकता है, उनके फैमिली को और उनके ओन जेनेटिक डेटा को। जैसे कि फॉर एग्जांपल आप देखोगे तो इनकरेंट इनकरेक्टली जो है इसको कोई पर्टिकुलर कास्ट के साथ लिंक किया जा सकता है जो कि क्रिमिनल एक्टिविटीज़ हो। तो इस तरीके से क्या होगा ना कि कोई ए पर्सन है, अगर उसकी यहाँ पे उन्होंने अपने डीएनए दे दिया, ठीक है, और मान लीजिए कि किसी भी क्रिमिनल केस में किसी भी एक इंसान को फंसाना है, मान लीजिए कोई बिल है, बी है और ये आपका कोई भी बहुत बड़े हाई फाई सोसाइटी से, हाई फाई फैमिली से बिलोंग करता है या फिर कोई पॉलिटिशियन से है जो बिलोंग करते हैं, लेकिन वो इस केस में नहीं फंसना चाहते और वो क्या करेंगे कि ए पर्सन का जो डीएनए यहाँ पे डीएनए डेटा बैंक में है उसका डीएनए को टैम्पर करेंगे, कुछ चेंज करेंगे और चेंज करके जो है इसके बिहेवियर को रीड करेंगे, इसके यहाँ पे जो भी डेटा है, जो भी इन्फॉर्मेशन है उसको रीड करेंगे और उसको टैम्पर करके चेंज करके जो है यहाँ पे इसको फंसाया जा सकता है।
तो ये भी काम किया जा सकता है। या फिर गलत तरीके से जो है ना किसी पर्टिकुलर कास्ट में लिंक कर दिया गया, जो भी क्रिमिनल एक्टिविटीज़ है, तो कुछ भी हो सकता है ना। डीएनए आपका इतना सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है जिसमें कि मिसयूज़ करने की चांसेस बहुत ज़्यादा है। साथ ही वीक कंसेंट क्लॉज है, यानी कि आप देख सकते हो कि कंसेंट यानी कि बस आप लिखित में दे दो तो आपका जो है डीएनए को डीएनए डेटा बैंक पे रख दिया जाएगा। या फिर यहाँ पे कुछ अरेस्टेड पीपल है जिसको कि यहाँ पे अगर डीएनए प्रोफाइल से हटाना है तो वो बस कोर्ट का ऑर्डर लेकर आ सकते हैं। बाकी कुछ अच्छा कंसेंट यहाँ पे क्लॉज नहीं रखा गया है। मजिस्ट्रेट जो है वो ईजिली ओवर राइट कर सकते हैं इसके कंसेंट को, तो ये कहा गया है कि एक अच्छा क्लॉज होना चाहिए। साथ ही जो वॉयलेशन हो रहा है यहाँ पे फंडामेंटल राइट टू प्राइवेसी का यहाँ पे वॉयलेशन हो रहा है, क्योंकि आपकी इतनी सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन है तो क्या गारंटी है कि इतने सेंसिटिव इन्फॉर्मेशन को सरकार जो है वो बहुत ही अच्छे तरीके से संभाल के रखेगी? क्या गारंटी है कि इसका मिसयूज़ नहीं होगा? आज की डेट में हमारे यहाँ डेटा प्रोटेक्शन जो बिल लाने की बात की गई थी वो तो आज तक आया नहीं, लेकिन हम लोग वो आज तक आया नहीं और आज तक ये सरकार जो है अपने जनता को ये इस तरीके का गारंटी नहीं दे रही है कि वो जो यहाँ पे फेसबुक यूज़ कर रहे हैं, इतने सारे सोशल नेटवर्किंग साइट्स यूज़ कर रहे हैं जिसमें कि अपने इन्फॉर्मेशन को फ्रीली वो स्प्रेड कर रहे हैं, तो उसकी कि कोई भी गारंटी नहीं है आज के डेट में कि उसको मिसयूज़ किया जा रहा है कि नहीं किया जा रहा है। तो उसके लिए पहले कानून तो लाए, तब जाकर ये पता चलेगा कि हाँ नेक्स्ट कुछ भी ऐसा काम किया जा रहा है, जैसे कि ये डीएनए कलेक्शन सैंपल रखने का इतना बड़ा बड़ा बात कर लेते हैं, लेकिन क्या गारंटी है कि उसमें किसी भी इंसान की जो डीएनए है उसका मिसयूज़ नहीं हो सकता। कहीं ना कहीं हमारे आज के डेट में आप देखोगे आर्टिकल 21 है जिसमें ये अधिकार दिया गया है राइट टू प्राइवेसी का, यानी कि हमारा जो यहाँ पे प्राइवेसी है उसको हम लोग को अगर उसकी वायलेशन होती है तो who will be the responsible, ये भी बात निकल कर आती है। लेकिन बिल में इस तरीके का आप देखोगे कि जो डीएनए रिटेंशन का यहाँ पे रखा गया है कि क्राइम सीन में ये सारी चीज़ों में डीएनए जो है बहुत ज़्यादा हेल्पफुल करेगा, लेकिन डीएनए प्रोफाइल जो सिविल मैटर में है इसको भी स्टोर किया जाएगा डेटा मैटर डेटा बैंक में, बट बिना किसी क्लियर और सेपरेट इंडेक्स का। क्रिमिनल इशूज़ में अगर ये हेल्प करेगा तो ओके it is fine, समझ में आता है, लेकिन सिविल मैटर में अगर इसको यूज़ किया जा रहा है और इसके लिए कुछ अलग से कोई सेपरेट प्रोविजन नहीं है तो इसका क्या मतलब है? और अगर फंडामेंटल जो हमारा राइट टू प्राइवेसी है वो अगर इस तरीके से वॉयलेट होता है तो फिर who will be the responsible, again वही चीज़ें यहाँ पे निकल कर आ रही है। ठीक है, फंडामेंटल राइट्स हमारे कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया में पार्ट थर्ड में आपको देखने को मिलेगा, तो ये ध्यान रखना है। Absence of robust data protection legislation है, यानी कि इस तरीके से हमारे यहाँ जो है अभी डेटा प्रोटेक्शन कानून भी पास नहीं हुआ है, तो फिर उसके बाद इस तरीके का इतना ह्यूज काम करना ये कहाँ तक सही है, ये बातें कही जा रही। कुछ कंसर्न है जो कि इस कमेटी का निकल कर आया है। पोटेंशियल अगर बेनिफिट देखें, कुछ अलग एंगल भी आप लोग को पता होना चाहिए कि अगर इस तरीके का बिल लाया जा रहा है तो इससे क्या बेनिफिट होगा ये भी समझिए। सबसे पहला क्या है कि कोई भी अगर मिसिंग पर्सन है, जैसे कि आज के डेट में आप देखते हो कि काफ़ी ह्यूज नंबर था, मुझे एक्यूरेट डेटा याद नहीं आ रहा है, मैं कहीं पढ़ी थी न्यूज़पेपर वगैरह में कि हमारे कंट्री में बहुत ज़्यादा मिसिंग पर्सन होते हैं, उसमें बच्चे भी हैं, महिलाएँ भी हैं, तो उनका आइडेंटिफाई सही तरीके से नहीं हो पाता है। अनआइडेंटिफाइड जो डिसीज पर्सन है, यानी कि जो डेड बॉडी कहीं भी मिलता है लेकिन उसको आइडेंटिफाई करने में मुश्किल होता है, जैसे कि डिजास्टर विक्टिम्स होते हैं, कोई भी तरीके का फ्लड आ गया, अर्थक्वेक आ गया, तो उसमें आप देखते हो बहुत सारे लोग तो ऐसे ही मर जाते हैं, लेकिन उनका कुछ पता नहीं चलता कि वो बॉडी किसकी है, या फिर कोई एक्सीडेंट हो जाता है, चाहे वो आपका रोड एक्सीडेंट हो या फिर एरोप्लेन एक्सीडेंट हो, ट्रेन एक्सीडेंट हो, तो उस समय भी आइडेंटिफाई करना थोड़ा मुश्किल हो जाता है, तो इसमें काफ़ी हेल्पफुल होगा। साथ ही यहाँ पे जो रिपीट ऑफेंडर है, यानी कि जो हीनियस क्राइम हो रहा है आज के डेट में, जो रेप हो रही है, मर्डर हो रही है, इस तरीके का आप देखोगे कि क्राइम बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहा है और एक ही इंसान जो है ना उसको सज़ा मिल रहा है, वो सज़ा काट के बाहर निकल रहा है, फिर उसके बाद जो है वो इस तरीके का हीनियस क्राइम कर रहा है। कई बार तो आप देखोगे कि सज़ा मिलते मिलते जो है वो एक ही क्राइम को चार पाँच बार रिपीट भी कर लेता है। तो इस तरीके का रिपीट ना करे वो, उसमें भी काफ़ी हेल्पफुल हो पाएगा। साथ ही यहाँ पे आप देखो कि जस्टिस डिलीवर करने में भी काफ़ी सही हो पाएगा। कई बार आप देखते हो कि जस्टिस डिलीवर करने में कहीं ना कहीं रॉन्गफुल कन्विक्शन हो जाता है, तो एक्यूरेसी यहाँ पे बढ़ पाएगी, यानी कि इन्वेस्टिगेटिंग अथॉरिटीज़ का एक और उनको एक और पहलू मिल जाएगा जिससे कि वो बेटर तरीके से इन्वेस्टिगेट कर पाएंगे। तो ये सारी कुछ यहाँ पे बेनिफिट भी है। इसके साथ साथ यहाँ पे वे फॉरवर्ड भी बताया गया है। वे फॉरवर्ड में सबसे पहले बताई जा रही है कि कमेटी को यहाँ पे कुछ, कमेटी ने कुछ यहाँ पे फॉलोइंग सजेस्ट किया है। सबसे पहला है कि इंडिपेंडेंट स्क्रूटनी होनी चाहिए, यानी कि अलग-अलग जो चेकआउट प्रोसेस है वो यहाँ पे होना चाहिए। और किसके लिए, तो बायोलॉजिकल जो सैंपल है अगर उसको डिस्ट्रॉय करना है, ख़त्म करना है तो उस पर्पज़ के लिए। साथ ही अगर डीएनए प्रोफाइल को डेटाबेस से अगर हटाना है तो उस मैटर से जो है यहाँ पे इंडिपेंडेंट स्क्रूटनी होनी चाहिए। प्रोविजंस यहाँ पे बनाना है जिससे कि ये इंश्योर कर सके कि जो पर्सन है अगर वो इनोसेंट पाए जाते हैं, यानी कि अगर उनका डीएनए प्रोफाइल को रिमूव किया जा रहा है इमीडिएटली, मीन्स अगर वो इनोसेंट है तो उनके यहाँ पे डेटा बैंक से जो है ना इमीडिएटली उनके जो डीएनए प्रोफाइल है उसको हटा दिया जाएगा। यानी कि मान लीजिए कि कोई भी यहाँ पे एलिगेशन लगा है या फिर कोई अंडर ट्रायल अगर कोई पर्सन है तो उनका डीएनए लिया जाता है, फाइन, लेकिन अगर वो अंडर ट्रायल में ये पता चल जाता है कि वो गिल्टी नहीं है, वो इनोसेंट, इनोसेंट पर्सन है, तो उनका डायरेक्टली जो है ना इमीडिएटली हटा देना चाहिए, ये इंश्योर करना है। नेक्स्ट यहाँ पे बोला जा रहा है कि इंडिया जो है उनको सबसे पहले ये ज़रूरी है कि जो प्राइवेसी है उसको प्रोटेक्ट करने के लिए और जो हमारा पर्सनल डेटा है, जैसे हमारा नाम हो गया, हमारा एड्रेस हो गया, हमारा फ़ोन नंबर है, हमारा ईमेल आईडी है, so these are the personal data, तो इसको प्रोटेक्ट करने के लिए सबसे पहले कानून लाना चाहिए। साथ ही जो डेटा बैंक बनाया जा रहा है और जो लेबोरेटरीज़ है वो यहाँ पे हाईएस्ट पॉसिबल लेवल, लेवल है कि यहाँ पे साइबर सिक्योरिटी होना चाहिए, यानी कि जो साइबर सिक्योरिटी ब्रीचेस हो रहा है उसको प्रिवेंट करने के लिए एकदम हायर लेवल का जो साइबर सिक्योरिटी है वो यहाँ पे इस लेबोरेटरी में और डेटा बैंक में होना चाहिए। So these are the way forward जो कि यहाँ पे बताया जा रहा है, काफ़ी बेटर है। इस बिल को आप लोग पहले भी मैं यहाँ पे आप लोग के साथ डिस्कस कर चुकी हूँ, आज फिर से कर रही हूँ, लेकिन हाँ यहाँ पे हम लोग एक नया एंगल देखें कि कंसर्न क्या क्या है और इससे बेनिफिट क्या क्या होगा। अब देखते हैं कि ये बिल कानून बनता है कि नहीं बनता है। बनेगा तो अच्छी बात है, नहीं बनेगा तो भी देख लेते हैं कि इसमें क्या क्या प्रोविजंस लाया जाता है। नेक्स्ट हम लोग आर्टिकल में आते हैं इंटरनेशनल थर्मोन्यूक्लियर एक्सपेरिमेंट रिएक्टर। तो ये है क्या, न्यूज़ में क्यों है? क्योंकि इंडिया के द्वारा अभी रिसेंटली जो है कंप्लीट किया गया 50% अपना काम को, तो ये बड़ी बात है जो कि यहाँ पे I T E R के अंदर जो है 50% काम को कंप्लीट कर लिया गया है। अब यहाँ पे देखते हैं कि I T E R जो है वो प्रोजेक्ट है क्या। इसको 1985 में आपका लॉन्च किया गया था। I T E R एक एक्सपेरिमेंटल फ्यूजन यहाँ पे रिएक्टर फैसिलिटी है जो कि आज के डेट में यहाँ पे आपका कैडरक जो है यानी कि फ्रांस के साउथ में इसको कंस्ट्रक्ट किया जा रहा है उसी के अंदर में।
इसका एम है कि एक फिजिबिलिटी प्रोवाइड करना कि जो यहाँ पे न्यूक्लियर फ्यूजन्स है ना उसको यहाँ पे फ्यूचर सोर्स ऑफ एनर्जी बनाना है। साथ ही एक वर्ल्ड का लार्जेस्ट जो है टोकामाक यहाँ पे बनाना है, वो भी इंटरनेशनल कोलैबोरेशन में। तो ये टोकामाक क्या है ये हम लोग अभी देखेंगे, लेकिन हम लोग को इसमें लार्जेस्ट टोकामाक इसको बनाना है तो ये समझेंगे। एक बार अगर ये कंप्लीट हो जाता है ना तो I T E R जो है वो फर्स्ट फ्यूज़न डिवाइस होगा, जो कि एक आप लोग देखोगे कि पूरे ओवरऑल जो एनर्जी है ना, नेट एनर्जी प्रोड्यूस करने वाला जो है एक पहला ऐसा जो है डिवाइस होगा। I T M R के अगर मेंबर की बात करें तो यहाँ पे जो सिग्नेटरीज है आज के डेट में I T E R में, तो यहाँ पे चाइना भी है और यूरोपियन भी है। साथ ही यहाँ पे आप देखो यूरोपियन यूनियन जिसमें कि 27 कंट्रीज़ आते हैं, अ, इंडिया भी है, जापान भी है, कोरिया है, रशिया है और यूनाइटेड स्टेट है। तो 35 नेशंस आपको टोटल देखने को मिलेगा इस I T E R के मेंबरशिप में, ठीक है। साथ ही साथ आप देखो कि ये सारे कंट्रीज़ जो है ना एक प्रोजेक्ट का जो कंस्ट्रक्शन है, यानी कि प्रोजेक्ट बनाने के लिए यहाँ पे आ, कितना कॉस्ट लगेगा उसको शेयर करते हैं। साथ ही प्रोजेक्ट में क्या क्या यहाँ पे रूल्स रेगुलेशन रखा जाएगा उसको यहाँ पे बनाते हैं, ऑपरेशन को यहाँ पे एक साथ शेयर करते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे एक्सपेरिमेंटल जो रिजल्ट निकल कर आता है उसको भी ये आपस में शेयर करते हैं। साथ ही कोई भी अगर इस प्रोजेक्ट के द्वारा कोई इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी जनरेट होता है तो उसको भी ये शेयर करते हैं। इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी कह, कहने का मतलब है कि अपने बुद्धिमत्ता से, यानी कि कोई आपके माइंड में कुछ इनोवेशन आ रहा है, जैसे कोई आप प्रोजेक्ट पे काम करते हो तो समटाइम्स ऐसा होता होगा ना at any point of stage कि आपको कुछ न्यू आइडिया आता होगा, आपको ऐसा लगता होगा कि नहीं यहाँ पे इसको ए, ए, ए वे से करने से अच्छा है कि बी वे यहाँ पे ले चले, यानी कि पहला जो यहाँ पे सोच था, थिंकिंग था, उससे बेटर है कि जो सेकंड थॉट आ रहा है उसको अप्लाई करके देखते हैं। तो ये अगर आपने कुछ अप्लाई किया है, कुछ इनोवेट किया है अपने आइडिया से, अपना यूनिक आइडिया से, तो उसको कहते हैं इंटेलेक्चुअल प्रॉपर्टी। अगर वो भी उस तरीके का भी काम अगर इस प्रोजेक्ट में किया जा रहा है तो उसको भी शेयर किया जाएगा इन 35 नेशंस स्टेट में। साथ ही यूरोपियन यूनियन की बात करें तो ये होस्ट पार्टी है जिसके द्वारा यहाँ पे 45% कंट्रीब्यूट किया जा रहा है, क्योंकि इसमें नंबर ऑफ कंट्रीज़ भी अपने आप में बहुत ज़्यादा है। साथ ही रेस्ट ऑफ द पार्टी जो है वो 9% ईच यहाँ पे कंट्रीब्यूट कर रहे हैं। साथ ही हर एक मेंबर जो है इनके द्वारा एक डोमेस्टिक एजेंसी भी है, यानी कि हर एक कंट्री का अपना खुद का एजेंसी है जो कि क्या क्या यहाँ पे प्रोक्योरमेंट रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ है वो सबको फुलफिल करने के लिए यहाँ पे हर एक कंट्री का अपना एक एजेंसी बनाया गया है। इंडिया के कॉन्ट्रीब्यूशंस के बारे में देखते हैं which is very important. India यहाँ पे इंडिया के द्वारा ये जो इस प्रोजेक्ट को ज्वाइन किया गया था वो 2005 में, यानी कि 1985 में ये प्रोजेक्ट आया, लेकिन हम लोग कब ज्वाइन किए तो 2005 में ज्वाइन किए, और ये हम लोग रिस्पॉन्सिबल है क्रायो स्टेट को यहाँ पे आपका डिलीवर करने के लिए। In wall shielding, cooler water system है, क्रायोजेनिक सिस्टम है, हीटिंग सिस्टम है, डायग्नोस्टिक यहाँ पे जो न्यूट्रल बीम सिस्टम है उसको डायग्नोस करना है, पावर सप्लाई करना है और कुछ और डायग्नोस्टिक यानी कि कुछ और यहाँ पे जो है यहाँ पे देखना है। तो ये सारा काम हमारे द्वारा किया जा रहा है। अब यहाँ पे इंडिया की बात करें तो हम लोग जो है ना यहाँ पे कुछ रिसोर्सेज भी कॉन्ट्रीब्यूट कर रहे हैं, जिसकी यहाँ पे पूरी वर्थ कितनी है तो 2.2 बिलियन डॉलर तक का है। I T E R में अगर हम लोग देखें तो इंडिया का एक इंडियन डोमेस्टिक एजेंसी भी है जो कि एक स्पेसिफिक, स्पेशली ये आपका जो है एम्पावर करेगा प्रोजेक्ट को, जो कि यहाँ पे plasma research institute for plasma research है। ये एक आपका हेल्पफुल ऑर्गेनाइजेशन है जो कि डिपार्टमेंट ऑफ एटॉमिक एनर्जी के अंदर में काम कर रहा है। यानी कि हमारे यहाँ जो कहा गया ना कि हर एक कंट्री का अपना डोमेस्टिक एजेंसी है, तो हमारे यहाँ जो डोमेस्टिक एजेंसी है वो कौन सा है तो इंस्टीट्यूट फॉर प्लाज्मा रिसर्च है।
अब यहाँ पे पहला डिफरेंस समझते हैं कि न्यूक्लियर फिजन और न्यूक्लियर फ्यूजन में क्या अंतर है। ये बेसिक है, आपने पढ़ा होगा एनसीईआरटी में भी। तो फिजन और फ्यूजन ये दो कंसेप्ट है विच इज़ वेरी कंफ्यूजिंग, समझने का कोशिश कीजिएगा। फीजन, फीजन मीन्स स्प्लिटिंग, यानी कि यहाँ पे अलग होना। ये आप देखो कि यूरेनियम 235 है, यहाँ पे अगर आपका जो एक्सटर्नल एनर्जी लगेगा तो यहाँ से आपका जो है दो भाग में टूटेगा, फीजन होगा, टूटना, यानी कि यहाँ पे लाइटर एलिमेंट में और लाइटर एलिमेंट में ये बड़ा सा जो यूरेनियम है ये दो भाग में यहाँ पे टूट गया, ठीक है। ये आपका जो है ना एक बहुत बड़ा हेवी मटेरियल जो है छोटे-छोटे दो लाइटर न्यूक्लियाई में ये टूट जाता है और बहुत एकदम हाई अमाउंट ऑफ एनर्जी यहाँ से रिलीज़ होता है, ठीक है। एकदम भयानक ट्रिमेंडस अमाउंट ऑफ एनर्जी, यानी कि बहुत ही ज़्यादा भयानक यहाँ पे आपका एनर्जी रिलीज़ होता है, फाइन। तो ये हो गया फीजन, फीजन मीन्स टूट जाना। वहीं अगर फ्यूज़न की बात करें तो ये जस्ट अपोजिट है, यानी कि जहाँ पे दो आपका जो लाइट न्यूक्लियाई है ना वो यहाँ पे कंबाइन होता है, यानी कि जुड़ जाता है। कंबाइन होने के साथ यहाँ पे भी वास्ट अमाउंट ऑफ एनर्जी जो है रिलीज़ होता है। कहने का मतलब है कि फीजन मीन्स टूटना, फ्यूजन मीन्स फ्यूज़ हो जाना, यानी कि एकदम से एक साथ जो है आकर जुड़ जाना, ठीक है। फीजन की अगर हम लोग बात करते हैं तो यहाँ पे यूरेनियम एंड प्लूटोनियम है जो कि बहुत ज़्यादा यूज़ होता है फीजन रिएक्टर में। एनर्जी जो इसमें प्रोड्यूस होता है वो कम प्रोड्यूस होता है, यानी कि फ्यूजन में आपका जो है ज़्यादा होता है, लेकिन फ्यूजन में जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है वो कम होता है। फ्यूजन की अगर रिएक्टर की बात करें तो यहाँ पे highly radioactive fusion product यहाँ पे आपका प्रोड्यूस होता है। साथ ही कुछ एडिशनल न्यूट्रॉन्स भी है जो कि इस फ्यूजन रिएक्शन में आप देखोगे कि रिलीज़ होता है और यहाँ पे एक चेन रिएक्शन भी इनिशिएट होता है जिसमें कि फ्यूजन रिएक्शंस जो है वो लॉन्गर ड्यूरेशंस तक आपका सस्टेन करता है। यानी कि यहाँ पे आप देखो कि एडिशनल न्यूट्रॉन है, ये जो न्यूट्रॉन आपका देखने को मिलेगा, एक सेकेंड, हाँ, ये फ्यूजन में आप देखो कि एक न्यूट्रॉन है, तो न्यूट्रॉन यहाँ पे जब आपका ये बड़ा एक कोई हैवी मटेरियल जब दो स्मॉल न्यूक्लियाई में जब ये आपका लाइट स्मॉल न्यूक्लियाई में जब ये आपका डिवाइड होता है तो इसमें भी आपका एक न्यूट्रॉन जो है वो आपका यहाँ पे निकल कर आता है। तो ये एडिशनल न्यूट्रॉन है जो कि यहाँ पे रिलीज़ होता है और इसमें क्या है ना कि ये फ्यूजन रिएक्शन जो है वो लंबे समय तक चल पाता है, यानी कि तुरंत ही ये रिएक्शन ख़त्म नहीं हो जाता, ये न्यूट्रॉन की वजह से जो है रिएक्शन थोड़ा लंबा समय तक चल पाता है। वहीं अगर हम लोग फ्यूजन की बात करें तो यहाँ पर आप कुछ एटम्स देखोगे जो कि है ट्रिटियम और ड्यूट्रियम, ये दो आइटम है जो कि आइसोटोप्स है हाइड्रोजन का। तो यहाँ पे ये जो है फ्यूज़न रिएक्टर में इस्तेमाल होता है। तो ये बिल्कुल याद रखना है कि फ्यूज़न रिएक्टर में कौन से यहाँ पे एटम इस्तेमाल होते हैं एंड फ्यूज़न रिएक्टर में कौन से होते हैं। तो फ्यूज़न रिएक्टर में आपका यूरेनियम एंड प्लूटोनियम होता है इस्तेमाल। वहीं अगर फ्यूज़न रिएक्टर की बात करें तो it's tritium and deuterium. Energy जो रिलीज़ होता है वो बहुत ज़्यादा होता है, यानी कि फ्यूज़न के कंपैरिजन में फ्यूजन में एनर्जी बहुत ज़्यादा होता है। फ्यूज़न रिएक्टर्स में आप देखोगे तो कोई भी यहाँ पे आपका रेडियो एक्टिव वेस्ट जो है नहीं जनरेट होता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत ज़्यादा अमाउंट ऑफ प्रेशर और टेम्परेचर जो है वो यहाँ पे रिलीज़ होता है, तो इसको ज़्यादा ज़रूरी भी है। देखिए टूटने में आपका जो है ज़्यादा एनर्जी नहीं, इससे जब कोई भी चीज़ आपका टूटता है ना तो उसमें ज़्यादा एनर्जी रिलीज़ नहीं होती है, लेकिन जब बहुत आपका दो तीन चीज़ अगर एक साथ जाके जुड़ता है ना तो उसमें एक हाई एनर्जी वहाँ से रिलीज़ होती है, ठीक है। तो ये आप समझो। और साथ ही साथ यहाँ पे आप देखो कि, अ, फ्यूज़न में क्या था कि यहाँ पे एडिशन न्यूट्रॉन्स था जिसकी वजह से ये रिएक्शन थोड़ा लंबे समय तक चलता है, लेकिन फ्यूजन में क्या है ना कि यहाँ पे ये जो रिएक्शन है ना वो आपका लंबे समय तक नहीं चल पाता है, थोड़ा प्रॉब्लम है, क्योंकि यहाँ पे आपका हाई अमाउंट ऑफ प्रेशर और टेम्परेचर जो है इसकी ज़रूरत होती है, जिससे कि ये जो दो स्मॉल लाइट न्यूक्लियाई है उसको यहाँ पे फ्यूज़ करने के लिए। फाइन। तो अब देखते हैं कि इस तरीके का हम लोग फ्यूज़न एनर्जी तो पढ़ रहे हैं, लेकिन इसका एडवांटेज क्या है ये भी समझना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। फ्यूज़न एनर्जी हम लोग इसलिए देख रहे हैं क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा एनर्जी जो है वो रिलीज़ होता है एज कंपैरिजन टू फ्यूजन, ठीक है। सेकंड है कि सस्टेनेबिलिटी की अगर हम लोग बात करें तो जो फ्यूजन फ्यूल्स है ना ये काफ़ी ज़्यादा अवेलेबल है और इनएग्जॉस्टेबल भी है। ड्यूट्रियम की बात करें तो ये डिस्टिल्ड होता है सारे फॉर्म ऑफ वाटर में, वहीं अगर ट्राइटियम की बात करें तो ये, अ, जो फ्यूजन रिएक्शन जब होता है तब ये प्रोड्यूस होता है, तो इसलिए यहाँ पे सस्टेनेबिलिटी भी बहुत ज़्यादा है। जीरो कार्बन इमिशन है, सबसे पहला यहाँ पे पॉजिटिव पॉइंट तो यही है कि यहाँ पे आपका कोई हार्मफुल टॉक्सिन जो है वो यहाँ पे इमिट नहीं होता है, जैसे कार्बन डाइऑक्साइड है या फिर कोई और भी ग्रीन हाउस गैसेस है तो ये एटमॉस्फेयर में आपका रिलीज़ नहीं होता। लेकिन हाँ, यहाँ पे बाई प्रोडक्ट क्या है तो हीलियम है, कोई इनर्ट गैस भी है जो नॉन टॉक्सिक गैस होते हैं। No high activity long lived यहाँ पे रेडियो एक्टिव वेस्ट है, यानी कि सबसे पहला बात है कि ज़्यादा लंबे समय तक तो ये रिएक्शन होता नहीं जैसा हम लोग फ्यूजन देख रहे थे, और साथ ही यहाँ पे कोई भी रेडियो एक्टिव जो है वेस्ट भी जनरेट नहीं होता है। साथ ही लिमिटेड रिस्क है आपका यहाँ पे प्रोलिफरेशंस का, क्योंकि फ्यूजन्स जो है यहाँ पे आपका फ-, अ, जो फिसाइल मटेरियल है उसको एम्प्लॉय नहीं करता, जैसे यूरेनियम हो गया, प्लूटोनियम हो गया, और यहाँ पे कोई भी इनरिच्ड मटेरियल नहीं है फ्यूजन रिएक्टर्स में, तो ये भी इसका एक पॉजिटिव पॉइंट है। साथ ही यहाँ पे मेल्ट डाउन का भी कोई भी, अ, आपका जो है रिस्क नहीं है। टोकामाक का भी हम लोग देखेंगे, टोकामाक जो फ्यूज़न डिफ-, अ, डिवाइस है इसमें आपका कोई भी पिघलने वाला जैसा कोई, अ, प्रॉब्लम भी नहीं है। कॉस्ट अगर आप देखोगे तो average cost per kilo watt of electricity अगर देखें तो ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि बहुत ज़्यादा है। अगर फ्यूजन के कंपैरिजन में देखें तो फ्यूज़न का जो यहाँ पे कॉस्ट है वो ज़्यादा एक्सपेंसिव है, अ, वो भी बिगनिंग में, बट लेस एक्सपेंसिव है कब, जब ये आपका आगे चलते जाता है, यानी कि स्टार्टिंग करने में ये जो आपका स्टार्टिंग का फेज़ होता है ना उसमें ये थोड़ा ज़्यादा आपको कॉस्टली देखने को मिलेगा, बट लॉन्ग रन में ये ज़्यादा कॉस्टली नहीं होता है फ्यूज़न। कंक्लूजन में यहाँ पे यही बताया जा रहा है कि एंड ऑफ द सेंचुरी अगर देखें तो जो, अ, एनर्जी का डिमांड है ना वो ट्रिपल हो जाएगा। जैसे आज के डेट में आप देखते हो कि हमारे प्रधानमंत्री जी जो हैं वो रिन्यूएबल एनर्जी की बात करते हैं, यानी कि हम लोग जो है जो नेचुरल रिसोर्सेज है हमारे यहाँ, जैसे सन सूरज की रोशनी है, अ, विंड है, तो इन, अ, पानी है, तो इन सारी चीज़ों से हम लोग एनर्जी का उत्पादन करें, तो इस पर हम लोग फोकस कर रहे हैं। लेकिन आगे आने वाले और सेंचुरी में आप देखोगे तो क्या होगा कि एनर्जी का जो डिमांड है वो और ज़्यादा बढ़ते जाएगा, जिस तरीके से हमारे यहाँ पॉपुलेशन बढ़ते जा रही है। तो यहाँ पे पॉपुलेशन ग्रोथ का जैसे प्रेशर बढ़ते जा रहा है तो एनर्जी की डिमांड बढ़ती जाएगी, अ, अर्बनाइजेशन इंक्रीज होगा, हमारा जो इलेक्ट्रिसिटी का एक्सेस है वो और ज़्यादा एक्सपेंड हो जाएगा। तो उसी को देखते हुए हम लोग ये अलग तरीके का टेक्नोलॉजी पे मूव कर रहे हैं। तो फॉसिल फ्यूल पे रिलाई होना अकेले ये कोई बुद्धिमत्ता का काम नहीं है। यहाँ पे कोई भी आपने इसको एक इम्प्रैक्टिकल काम कह सकते हो और इम्पॉसिबल कह सकते हो, क्योंकि हमारे यहाँ जो रिसोर्सेज है वो तो ऐसा नहीं है कि एकदम अनलिमिटेड है, कहीं ना कहीं कमी ही हो रहा है हमारे यहाँ रिसोर्सेज, तो इसलिए हमें इस तरीके का काम करना ज़रूरी है। और साथ ही साथ ये सारे जो फॉसिल फ्यूल है ना, इसके कंबशन से बहुत ज़्यादा ग्लोबल वार्मिंग भी आपका हो रहा है, ग्रीन हाउस गैसेस का कम यहाँ पे इमिशन भी हो रहा है। लेकिन वहीं अगर हम लोग फ्यूज़न रिएक्टर देखते हैं तो इसमें कोई भी इमिशन भी नहीं हो रहा है, which is very good for our health and our environment. तो इसलिए यहाँ पे ये सारा प्रैक्टिस जो है किया जा रहा है, ठीक है। अब देखते हैं टोकामाक, कुछ इश्यूज़ भी देख लेंगे यहाँ से क्या निकल कर आ रहा है, which is again very important. हाँ, टोकामैक के बारे में आप समझिए कि ये एक्सपेरिमेंटल मैग्नेटिक फ्यूज़न डिवाइस है जो कि यहाँ पे डिज़ाइन किया गया है फ्यूज़न के एनर्जी के लिए, ठीक है। अगर हम लोग टोकामैक के अंदर देखें तो जो एनर्जी प्रोड्यूस होता है ना वो फ्यूज़न के थ्रू होता है, और ये एब्जॉर्ब कैसा होता है तो हीट के जैसा, गर्मी के जैसा ये एब्जॉर्ब होता है वेजल्स के वॉल में। तो ये जो वेजल्स का वॉल है ना, यहाँ पे आपका जो है फ्यूज़न जब होता है तो इसमें ये जो आपका एनर्जी प्रोड्यूस होता है ये आपका एब्जॉर्ब होता है जाकर ये हीट जैसा, फिर इसको बाद में जो है फ्यूज़न पावर प्लांट में इसको यूज़ किया जाता है और फिर स्टीम जो है वो आपका प्रोड्यूस किया जाता है, फिर उससे जो है इलेक्ट्रिसिटी आपका जो है प्रोड्यूस होता है, यानी कि टरबाइन और जनरेटर के थ्रू। ओके, तो कभी आपने देखा होगा कभी कि टरबाइन जब चलती है तो किस तरीके से जो है इलेक्ट्रिसिटी जनरेट होता है, तो अगर वो प्रोसेस आपने देखा है तब आपके माइंड में ये क्लियर हो सकता है। ये जो डिवाइस है ये मैग्नेटिक फील्ड को इस्तेमाल करता है, जिसमें कि आपका यहाँ पे हॉट प्लाज्मा कंटेन होता है और उसको कंट्रोल भी किया जाता है, और इसमें आपका फ्यूज़न होता है वो भी ड्यूटेरियम और ट्रिटियम न्यूक्लियाई के बीच में। प्लाज्मा क्या है? प्लाज्मा एक आयनाइज्ड आपका स्टेट ऑफ मैटर है। ये वो प्लाज्मा की बात नहीं कर रहे जो हम लोग कोरोना में प्लाज्मा थेरेपी की बात कर रहे थे। ये प्लाज्मा है आयनाइज्ड स्टेट ऑफ मैटर जो कि गैस के ही जैसा देखने को मिलेगा। एक गैस प्लाज्मा तब बनता है जब ये एक्सट्रीम टेम्परेचर में चला जाता है, जब बहुत ज़्यादा हाई टेम्परेचर में जाता है तो यहाँ पे गैस जो है वो प्लाज्मा में कन्वर्ट हो जाता है। इस मशीन की अगर बात करें तो यहाँ पे 500 मेगावाट जो है फ्यूज़न पावर को प्रोड्यूस कर सकता है। साथ ही इंटीग्रेटेड ऑपरेशन भी है टेक्नोलॉजी का, वो भी फ्यूज़न पावर प्लांट में, जैसे कि हीटिंग, कंट्रोल करना, डायग्नोस करना, ये सारी चीज़ें, ठीक है। साथ ही ड्यूटेरियम ट्रिटियम जो प्लाज्मा है उसको भी अचीव किया जा सकता है। तो ये सारी बातें आपको ध्यान रखना है। तो टोकामाक आप लोग समझ गए कि टोकामाक जो है एक्सपेरिमेंटल है, यानी कि मैग्नेटिक फ्यूज़न डिवाइस है ये। और कुछ इश्यूज़ देख लेते हैं जो कि यहाँ पे आपका इंडिया के पार्टिसिपेशन, यानी कि जो हम लोग यहाँ पे 2005 में आई टी ई आर को पार्टिसिपेट किए हैं, इसमें इंक्लूड हुए, तो इसमें क्या-क्या इश्यूज़ है। सबसे पहला है कि इन कैश कंट्रीब्यूशन में डिले देखने को मिलता है। 2017 से क्या है कि इंडिया के द्वारा जो है यहाँ पे इन कैश जो कंट्रीब्यूशन करना होता है, कुछ फंडिंग देना होता है, तो वो हम लोग डिमांड पूरी नहीं कर पा रहे। सेकंड है कि लो एलोकेशन है, ह्यूमन रिसोर्सेज भी उस तरीके का नहीं है। सिर्फ 25 इंडियंस है जो कि आज के डेट में काम कर रहे हैं और 100 इंजीनियर्स और जो साइंटिस्ट है यहाँ पे अलाउ किया गया है इस एग्रीमेंट के तहत। तो 100 जहाँ पे काम करना है वहाँ पे सिर्फ हमारे तरफ से 25 इंजीनियर्स ही काम कर रहे हैं। साथ ही आप देखोगे कि इंडिया का जो डिप्यूटेड है, India deputed are rather junior person to represent the country. अब आप लोग देख सकते हो कि दूसरे कंट्री के कंपैरिजन में हमारे कंट्री से जो यहाँ पे लोग जाते हैं I T E R के मीटिंग में या फिर हमारे तरफ से जो रिप्रेजेंट करते हैं हमारे कंट्री को, वो जूनियर पर्सन होते हैं। लेकिन दूसरे कंट्री में आप देखोगे तो हाई प्रोफाइल जो है यहाँ पे लोग होते हैं और ये हाई प्रोफाइल जो वर्चुअल इवेंट होता है उसमें हमारे तरफ से जूनियर लोग जो है रिप्रेजेंट करते हैं। तो ये भी एक बड़ा इशू बताया गया है। तीन तरीके का इशू है कि हमारा जो है यहाँ पे इन कैश ट्रांजैक्शन डिले है, साथ ही ह्यूमन रिसोर्सेज का भी लो यहाँ पे आप एलोकेशन देखोगे, एंड थर्ड वन is कि रिप्रेजेंटेशन हमारे यहाँ से जूनियर पर्सन के द्वारा किया जाता है। तो ये सारी बातें रही फ्यूज़न एनर्जी के बारे में, तो ध्यान रखिएगा। I hope कि आपको ये लेसन दोनों समझ में आया हो। फिर भी कहीं डाउट क्वेरी सजेशंस होता है तो आप फ्रीली कमेंट कर सकते हो, फ्रीली कमेंट कर सकते हो, नो इशू। पहले मैं इस लेसन का टाइम फिक्स कर दी थी कि मॉर्निंग में नौ बजे दूंगी, बट नौ बजे यहाँ पे जब मैं पब्लिश कर रही थी तो मुझे ये देखने को मिल रहा था कि आप लोग उस समय ज़्यादा एक्टिव नहीं थे, तो इसलिए मैं इवनिंग का टाइम शिफ्ट कर दी हूँ। मुझे लगता है कि चार बजे बहुत सही है, आप लोग उस समय थोड़ा फ्री भी हो जाते हो, तो उस समय आप लोग लेसन ज़रूर देख लिया करो। तो मैं ये यहाँ पे डेली जो है चार बजे फिक्स कर देती हूँ टाइम, चार बजे आप लोग को डेली ये लेसन देखने को मिलेगा। ओके, तो मॉर्निंग में बहुत ज़्यादा यहाँ पे व्यूज़ नहीं आ पा रहे थे, इसलिए मैं शाम में कर रही हूँ। जिस जिस समय आप लोग फ्री रहो, जिस समय आप जो आप लोग जल्दी से जल्दी लेसन देख सको, मैं उसी समय जो है लेसन आप पब्लिश करना पसंद करती हूँ। तो फिर से हम लोग पुराने टाइम पे ही आते हैं, वही टाइम बेटर था कि चार बजे आपको चार पी एम में डेली आपको ये लेसन देखने को मिलेगा। साथ ही आप लोग क्वेश्चन का आंसर ज़रूर दीजिए और अगर ये लेसन अच्छी लगती है तो लाइक कीजिए और साथ ही साथ अगर आपको फिर भी कोई डाउट क्वेरी सजेशन है तो कमेंट कर सकते हैं। और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो एक बार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। Thank you.